नमस्कार न्यूजेटीन मध्रदेश अतीजगर देख रहे हैं आप मैं हूँ अपड़ना मौज़िम भोपाल गैस पीडितों को लेकर कल हाई कोट में सुनवाई होनी है नौ अधिकारियों को अवमानना का नोटिस केंद्र और राज्ये के अधिकारियों को ये नोटिस दिया जवाब देने की जो समय सीमा है वो आज खत्म हो रही है बोपाल गैस पीडितों को लेकर कल हाई कोट में सुनवाई होनी है नौ अधिकारियों को कोट की अवमानना के नोटिस के मामले में जवाब दे रहा है और आज जवाब देने की डेडलाइन खत्म हो रही है यानि कि आज आखरी दिन है जवाब देनी खा केंदर और राचे के अधिकारियों को ये नोटिस फिला है इसमें पूर मुख्य सचेव एकबार सिंग बैस भी शामी है गैस पिडितों के इलाज से जुड़ा हुआ ये मामला है फोट के आदेश की अफमाना है शैलेंद्र हमारे सयोगी हमारे साथ लाइफ जूड़ रहे है शैलेंद्र नोटिस देने के समय सीमा आज खत्म हो रही है इस मामले को लेकर क्या हल चल क्या अपडेट बतादू कि भारत बर्स की बोत रास्डी जिसको कई साल गुजर जाने के बाब जूद भी आज भी लोगों के जहन में वो मंजर ध्यान है और यही कारण है कि हाई कोट ने इस मामले में संग्यान लेती है दो हजार बारा में मद्द्रदेश सरकार को आदेश किया था कि जो गैस पीडित लोग हैं उनके जीवन यापन के से जोड़ी चीजे हों या स्वास से जोड़ी हुई चीजे हैं उन पर बिसेश सरकार को ध्यान देना चाहिए और उनकी हर दरुद को पूरा करने का निर्देश जो है वो हाई कोट के तरब से दिये गया थे लेकिन उस कुछा गया था कि आखिर यह अबमानना आपने क्योंकि उस अबमानना नोट्रिस का आज आखरी देने डेडलाइन है जब उनको जबलपुर हाई कोट में अपना जवाब पेस करना और कल इस मामले में सुनवाई होनी हाई को ने जब इन लोगों को नोट्रिस जारी किये त पिर दूसरे अन जो नहीं रखाया तो कहीं न जहीं जो जिम्मेदार अधिकारी थे उनको इस पूरे मामले में दोसी माना है और पूर्म सीएस हैं तो जो नोट्रिस जवाब देने का आखरी देने अब देखना होगा कल जब इस मामले में जबलपुर हाई कोट में सुनवा जी बहुत शुक्री आपका इस पूरी जानकारी के लिए आत्मा प्रोजेक्ट के समविदा कर्मियों का मांदे बढ़ाया जाएगा कृशी मंत्री ने मांदे बढ़ाने की निर्देश दे दिये है 1270 से 2333 रुपे सहायकों का मांदे यानि की बढ़ा हुआ मांदे हो जाएगा कंप्यूटर प्रोग्रामर लेकपाल का भी वेतन बढ़ेगा असिस्टिन टेक्नोलोजी मैनेजर का भी वेतन बढ़ाया जाएगा Block Technology Manager का भी मांदे बढ़ाया जाएगा ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं आत्मा प्रोजक्ट के लिए जो समविदा कर्मी हैं उनका मांदे बढ़ाया जाएगा कृशी मंत्री ने इस मांदे में इजाफा करने के निर्देश दे दिये हैं पहले 1270 रुपे मांदे था अब इसे बढ़ा करते जाएगा 2333 रुपे इन में कम्पीटर प्रोग्रामर, लेखपाल, इनका वेतन बढ़ेगा साथी Assistant Technology Manager और Block Technology Manager का भी मांदे बढ़ाया जाएगा तो क्रिशी मंत्री ने मांदे बढ़ाने की निर्देश दे दिये हैं बड़ी खबर आपको बता रहे हैं 2333 रुपे का इजाफा हो जाएगा बढ़े हुए वेतन के बाद मतलए इतना इनको मिलेगा आप शैलेंद्र बढ़ारिया हमारे साथ जुड़े हुए हमारे सायोगी शैलेंद्र बांगते बढ़ाया जाएगा संविदा कर्मियों का अच्छी खबर उनके लिए बिल्कुल फसी तॉर पर इससे चुराओ के समयंद्र जो तमाम संविदा करमचारिय से उनके बदा सरकार से मम की लेंगिए थी कि बद्र मोई रहा है अगली बड़ी खबर भी भोपाल से ही है जहां आवारा कुटों से आतंकित राजधानी भुपाल में महापौर की अधिक्षता में नगर निगम की बैठक हुई बैठक के बाद महापौर मालती राय ने कहा कि पैट लवर्स के साथ कई बार सहयोग के लिए कहा गया उनसे बातचीत करने की भी पेशकश रखी गई मालती राय ने कहा कि पैट लवर्स की तरफ से कोई पहल नहीं की गई है पैट लवर्स सहयोग नहीं कर रहे हैं वही उन्होंने कहा कि निगम आवारा कुटों को पकड़ने का प्रयास कर रहा है पेटलवर्स पर निगम अब कारवाई भी कर रहा है महापौर ने कहा कि निगम के पास अमले की कोई कमी नहीं है साथ लोगों पर निगम के काम में बाधा डालने पर कारवाई की गयी है महापौर्ण ने बताए कि कुत्तों के लिए अद्निगम अलग से अध्यारण बनाने की तैयारी कर रहा है मनुष्यों को दूस भोपाल में रहने वाले हम पशू से प्रैम करते हैं और मानों को नुक्सान पहुचवा रहे हैं आपको हमेदी अभी एक रिकॉर्डिंग दिखाए तो उसमें नगर निगम के कर्मिचारी आपको जानकरी होगी क्यों उनके पिंजड़ा जो रहता है जिसमें वो डॉक को पकड़ते हैं लगबग 10 से 20 किलो का वो पिंजड़ा रहता है उसको लेकर डॉक जितनी तेज दोड़ता है उतनी तेज वो दोड़कर उस डॉक को पकड़ते हैं और पकड़ने के बाद जब गाड़ी पे लेकर प कलवा देते हैं तो हां ये अभी हमने ये मंगवाए है यो देखे यंग लोग हैं और ये यंग लोग भोपाल को सवाल यह उठ जाता है कि जिस तरह से हम निगम पर या अधिकारे उपर सवाल खड़े कर देते हैं कि वो कोई कारवाई नहीं करें लेकिन यहां महापॉर ने साफ कर दिया कि कुछ पैट लवर्स ऐसे हैं जब जब कारवाई की बात होती है तो हंगामा तो खड़ा कर देते हैं लेकिन सयोग करने के बजाए बैठक में आने के बजाए वो हंगामा करना ही उचित से बसते हैं. जब एक बच्चे की मौत हो गई बच्चों को काटने की घटना बढ़ गई तब आप एक्शन में आए. तो ये एक लापर वाही निगम की दिलकुल नजर आती है. समय रहते हैं अगर आप एक्शन लेते तो शायद इससी ऐसी नहीं होती. आवारा कुट्थों की समस्या कोई नहीं नहीं हैं शहर में. शहर में आवारा कुट्थे लगातार हैं और लगातार कॉलोनियों में ऐसे हाथसे होते हैं. लेकिन जब घटना बड़ी हो जाती है तो निगम अमलाच जाता है. ये एक बड़ी परिशानी है. ठीक बात है पैट लवस को समझाना जरूर जरूर च प्रवारा सिस्टम ये एक्टिवनेस कब तक रहती है? सवाल ये भी किया गया था कि ये कब तक रिस्टियां दुरूर जाएंगी? बताया गया कि एजन्सियों को काम दिया गया है. तो निगम ये कह रहा है कि लगातार वो काम पर लगा हुआ है. कब तक जमीन पर वो परतन दिखाई देता है उसका अंतजार हर किसी को है. बहुत शुक्रिया प्रशानत आपका इजनकारी के लिए. कि कॉंगर्स पुरे देश ते माफी मांगे, हिंदु समास से कॉंगर्स को माफी मांगनी चाहिए. कि ग्वालियर में सुर्य गांधी ने राम मंदर का नियोता ठुकरा दिया, जिसके बाद जिलावपाध्यक्ष आनंद शर्मा ने अपने पत से स्टीपा दे दिया. शर्मा ने राम मंदर प्रान प्रतिष्ठा के नियोता ठुकराने को अपने स्टीपे की वज़ा बताया, वहीं कॉंगर्स छोड़ते ही आनंद शर्मा ने बीजेपी जॉइन कर ली. मुखरजी भवन में बीजेपी के पधादिकारियों ने शर्मा को पार्टी की सगस्टा दिलाई, यूजेटीन से खास बात चीत करते हुए शर्मा ने कहा कि जो राम का नहीं वो देशकन है. अगली खबर भिंड से आपको बता रहे हैं, जहां उपनेता प्रथिपक्ष परिवार को मिला निमंतरन, कटारे परिवार को अयोध्या से निमंतरन मिला है. हेमंत कटारे के भाई, उनकी माता जी, उनकी पत्नी को निमंतरन मिला है, हेमंत कटारे को निमंतरन नहीं मिला है. 18 से 25 जनवरी तक का वाहन पास जारी किया गया भिंड के प्रतिष्चित परिवारों में से एक है कटारे परिवार भिंड के दिगजनेता रहे हैं स्वंग स्वर्गि सत्यदेव कटारे तो उपनेता प्रतिफक्ष के परिवार को निमंतरन मिला है 18 से 25 सक के लिए वाहन पास भी जारी हुआ है हलांकि हेमंत कटारे को निमंतरन नहीं मिला है